नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? Welcome back to my channel. दोस्तों, तिल और गुड़ से बनी हुई मुँह में जाते एकदम घुलने वाली ये मिठाई मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही हेल्दी है। और तिल और मूंगफली और गुड़ ये तीनों चीज़ों से बनी हुई ये मिठाई है। और आपको पता ही है इसके फ़ायदे तो आप सब जानते ही हैं, तिल और गुड़ के कितने फ़ायदे। तो आप सभी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर पर। आ, लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए दोस्तों मैंने ये लिए हैं वन बाउल से थोड़े से कम Sesame तिल, जिनको मैंने माइक्रोवेव में थोड़ा सा इनको रोस्ट कर लिया है। हल्का सा भुनना है इसको, आप सिंपली कढ़ाई में भी भून सकते हैं और बिल्कुल लाइट लो फ्लेम पर इसको आप भूनें। और इसके बाद ये मैंने लिए हैं पीनट्स लिए हैं, ये हैं ये भी वन बाउल से थोड़ा सा कम है। इक्वल पार्ट लिया है मैंने ये तिल का और मूंगफली का। इसको भी मैंने रोस्ट कर लिया है माइक्रोवेव में। आप कढ़ाई में भी लो फ्लेम पर इसको रोस्ट कर सकते हैं। इसमें मैंने जैसे Sesame और पीनट्स जो हैं वन बाउल से थोड़े से कम हैं। और ये लिया है हमने वन बाउल jaggery, ये है गुड़। और ये इसको हमने फुल बाउल लेना है, पूरा बाउल भर लेना है, क्योंकि वो थोड़ा सा ये वन बाउल से थोड़ा सा कम है, तो ये हम फुल बाउल लेंगे। और इसको थोड़ा सा क्रश कर लिया है हमने। और इसके बाद लिया है मैंने ये पांच छोटी इलायची है, हरी इलायची, इसका छिलका उतार के इसको हम दाने निकाल के उनको कूट लेंगे। और ये फ्लेवर के लिए है उसमें जो हम मिठाई बनाएंगे, लड्डू बनाएंगे। इसमें हमें सारे सामान को मिक्सी में पाउडर बना लेना है। तो चलिए इसमें पहले हम तिल को अलग कर लेते हैं। ये टू टेबल स्पून मैंने तिल पहले अलग कर लिए हैं। जो बाकी बचे हुए तिल हैं इनको हम मिक्सी में पीस डालकर इसको पीस लेंगे और सारा सामान हम इसका अच्छा पाउडर बना लेंगे। ये देखिए मैंने दोस्तों पाउडर बना लिए हैं, ये मैंने तिल पीस लिए हैं और ये देखिए बिल्कुल पाउडर बन गए हैं। बिल्कुल पीसना है इसको। और ये है पीनट्स जो हमने रोस्ट किए थे। सारा सामान हमने दोनों चीज़ें रोस्ट कर ली थी पहले ही और इसका पाउडर बना लिया है। और ये भी ये jaggery है, इसको भी हमने मिक्सी में पीस लिया है। बहुत इजीली जब इसको क्रश कर लेते हैं बहुत इजीली ये पिस जाता है मिक्सी में। तो अब इसमें हम मैंने इसमें Sesame मैंने अलग करके रखे थे साबुत, जिनको हमने पीसा नहीं था, इसको मैं इसमें डाल देती हूँ सामान मिक्सचर में, सामान में सारे में मिक्स कर देते हैं। और इसके बाद जो ये इलायची जो हमने दाने निकाल दिए, छिलके हटा के दाने निकाले थे जिनको मैंने कूट लिया था, इसको भी हम डाल देते हैं इसमें। और सारे मिक्सचर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको इस तरह से मिक्स कर लेते हैं। सारा मिक्सचर अच्छे से जो भी गुड़ है वो Sesame और पीनट्स के साथ अच्छे से मिल जाए। चम्मच से हम कर लेते हैं, उसके बाद हाथ से ही इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि हाथ से ज़्यादा अच्छे से मिक्स हो पाता है।
और अच्छे से मसल मसल कर सारे गुड़ को और Sesame और पीनट सबको अच्छे से एक जैसा एक बराबर कर लेंगे। कहीं पर भी वैसे तो ये पाउडर है, कहीं पर कोई गांठ नहीं है इसमें बहुत इजीली मिक्स हो जाता है। अब ये देखिए सारा मैंने मिक्स कर लिया है और इसको हम थोड़ा सा ऐसे बाइंड करके देखेंगे तो ये ऐसे बंध रहा है आपस में। क्योंकि गुड़ है और Sesame और पीनट्स में अपने आप ही नेचुरल ऑयल होता है इसमें कोई भी हम घी वगैरह नहीं डालेंगे, बहुत इजीली बन जाते हैं इसमें। जब दोनों में अपना ही एक नेचुरल ऑयल है उनके अंदर Sesame और पीनट्स में, तो इनकी इजीली लड्डू बन जाते हैं आसानी से। ये देखिए ऐसे दबा दबा कर, और जितना साइज़ आपको लेना है, छोटा बड़ा, आप बड़े साइज़ की बना सकते हैं, छोटे साइज़ की बना सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। और इन सब के ऐसे दबा दबा कर अच्छे से गोल शेप देकर, बहुत ज़्यादा इसमें प्रेशर भी नहीं देना पड़ता, आसानी से बन जाते हैं। ये देखिए ऐसे। और जो हमने Sesame इसमें साबुत डाले थे वो नज़र भी आ रहे हैं, जो देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। ये देखिए मैंने सारे लड्डू मैंने बना लिए हैं। और ये देखिए कितने इजीली बहुत ही मुंह में जाते साथ ही घुलने वाले हैं। और इसमें जो हमने पीनट्स डाला है क्रश उसको पीस करके, उससे इतना अच्छा फ्लेवर आ रहा है जैसे इसमें मावा डला हुआ हो, लेकिन इसमें कोई मावा नहीं है, कोई दूध नहीं है, कोई घी नहीं है। सब इनकी शेल्फ़ लाइफ भी बढ़ जाती है। आप इसको बीस पच्चीस दिन तक आराम से इसको खा सकते हैं, लेकिन I am sure ये घर पर आपके बिल्कुल नहीं बचने वाले हैं। एक से दो दिन में ही सब चट कर जाएंगे, सब खा जाएंगे, क्योंकि इतने टेस्टी बने हैं। बच्चों को बस बहुत पसंद आते हैं, आपके हस्बैंड को, आपके फैमिली मेम्बर्स को, सबको बहुत पसंद आने वाले हैं। तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये आपको कैसे लगे, रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और मैं ऐसे ही टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी, हेल्दी रेसिपी आपके लिए लेकर आती रहूँगी। आप भी अपनी कुकिंग को खूब एंजॉय कीजिए। फिर किसी नई रेसिपी, नई किसी वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।